प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार दूसरी बार गुटनिरपेक्ष देशों की शिखर बैठक से दूर रहेंगे। सरकार ने मंगलवार देर रात ये ऐलान कर दिया कि गुटनिरपेक्ष आंदोलन शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू करेंगे। लगातार दूसरी बार समिट से पीएम मोदी के दूर रहने को भारत की विदेश नीति में बदलाव के रूप में देखा जा रहा है। ये बताता है कि कैसे भारत एक गुटनिरपेक्ष देश के एक ऐसे मुल्क में बदल रहा है जो बहुपक्षीय संबंधों को तरजीह देता हो। मोदी दो हज़ार सोलह में असल मायने में पहले ऐसे भारतीय प्रधानमंत्री बने जिन्होंने गुटनिरपेक्ष देशों के राष्ट्राध्यक्षों की बैठक में शामिल नहीं हुए और उसमें वेनेजुएला में एन ए एम की सत्रहवीं शिखर बैठक हो रही थी, लेकिन उसमें भारतीय पीएम नहीं पहुंचे। कश्मीर घाटी में आतंकियों पर भारतीय सेना ने बड़ी कार्रवाई की है। सेना के शीर्ष सूत्रों का दावा है कि घाटी में अंसार गजवात उल हिंद आतंकी संगठन का सफाया हो गया है। इस आतंकी संगठन का मुखिया जाकिर मूसा था, जिसकी मौत के बाद अब्दुल हमीद ललहारी ने कमान संभाली थी। सुरक्षा बलों ने मंगलवार को अब्दुल हमीद ललहारी को मार गिराया और उसके साथ एक और आतंकी को सुरक्षा बलों ने ढेर किया, जिसकी पहचान नावेद हुसैन के रूप में हुई। आतंकवादी जाकिर मूसा के खात्मे के बाद आतंकी संगठन अंसार गजवत उल हिंद ने अपने नए चीफ का ऐलान किया था। जाकिर मूसा के बाद जम्मू कश्मीर में खौफ फैलाने और दहशत फैलाने की जिम्मेदारी हामिद ललहारी के नाम आतंकी को दी गई थी। सीएम जयराम ठाकुर बद्दी के मलकू माजरा के अंतर्गत हरे कृष्णा गौशाला में एक जनसभा को संबोधित किया है और सीएम जयराम ठाकुर ने बद्दी में सिंचाई एवं जन स्वास्थ्य विभाग का मंडल खोलने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि मंडल के खुलने से क्षेत्र में विभाग की कार्यप्रणाली और सुदृढ़ होगी और उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार का लगभग बाईस महीने का अब तक का कार्यकाल अनेक उपलब्धियों से परिपूर्ण रहा है। भारत और पाकिस्तान ने करतारपुर गलियारे को चालू करने के लिए होने वाले एक समझौते को एक दिन के लिए टाल दिया है। सौदा अब गुरुवार को होने की उम्मीद है। इससे पहले विदेश मंत्रालय ने सोमवार को कहा था कि भारत बुधवार को गलियारे पर समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए तैयार है। उन्होंने कहा कि केंद्रीय गृह मंत्रालय के संयुक्त सचिव स्तर के एक अधिकारी गुरुवार को करतारपुर गलियारे के पास जीरो पॉइंट पर पाकिस्तान के अधिकारियों से मिलेंगे और भारत की ओर से समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करेंगे। जम्मू कश्मीर के त्राल में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मंगलवार को हुई मुठभेड़ खत्म हो गई है। मुठभेड़ में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली। मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने तीन आतंकियों को ढेर कर दिया है। जानकारी के मुताबिक तीनों आतंकी जैश ए मोहम्मद के हैं। इनमें से दो विदेशी होने की बात कही गई।
राजस्थान में पेट्रोल डीजल पर अधिक वैट होने के विरोध में सभी पेट्रोल पंप आज बंद रहेंगे। राजस्थान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने राज्य में पेट्रोलियम उत्पादों में बढ़े वैट के विरोध में चौबीस घंटे पेट्रोल पंप बंद रखने का ऐलान किया। हालांकि पेट्रोल पंप बंद होने की वजह से लोगों को काफी दिक्कत होने की संभावना है, लेकिन फिर भी गुरुवार को पेट्रोल पंप खोले जाएंगे। हिंदू महासभा के नेता कमलेश तिवारी अस्थि विसर्जन सोमवार रात दशाश्वमेध घाट पर किया गया और उनकी मां और बेटे ने गंगा में अस्थि कलश को प्रवाहित किया। इस दौरान पूरे घाट को छावनी में बदल दिया गया। घाट पर आचार्य रणधीर पांडे ने अस्थि कलश का सविधि पूजन कराया। रांची टेस्ट में दक्षिण अफ्रीका को एक पारी और दो सौ दो रनों से मात देने के बाद भारतीय team I C C world test championship के पॉइंट्स टेबल में दो सौ चालीस पॉइंट्स के साथ टॉप पर पहुंच गई। भारत ने इससे पहले वाली सीरीज में वेस्टइंडीज को दो मैचों में हराया था और अब दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ तीन मैचों की सीरीज में क्लीन स्वीप कर लिया। टीम इंडिया के अकेले के पॉइंट्स जहां दो सौ चालीस हैं, तो बाकी सभी टीमों के पॉइंट्स अगर मिला लिए जाएं तो वो भी टीम इंडिया से ज्यादा नहीं है, जो कि दो सौ बत्तीस है। जॉन अब्राहिम और अनिल कपूर जैसे मंझे हुए खिलाड़ियों से सजी फिल्म पागलपंती का ट्रेलर रिलीज हो गया है। ये एक मल्टी स्टारर फिल्म है जिसमें जॉन अब्राहम, अनिल कपूर जैसे मंझे हुए कलाकार नजर आ रहे हैं। ट्रेलर की शुरुआत मजेदार डायलॉग से होती है। इस फिल्म का निर्देशन अनीस बज्मी ने किया है और इससे पहले कई सुपरहिट कॉमेडी फिल्में दे चुके हैं। भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली बी सी सी आई के उनतालीसवें अध्यक्ष के तौर पर बोर्ड की सालाना बैठक में कार्यभार संभालेंगे। सौरव गांगुली के कार्यभार संभालते ही सुप्रीम कोर्ट की तरफ से नियुक्त प्रशासकों का समिति का तैंतीस महीने से चला आ रहा शासन अब खत्म हो जाएगा। आपको बता दें, बी सी सी आई अध्यक्ष पद पर गांगुली का चयन सर्वसम्मति से हुआ। यमुनानगर में तीन चोर चोरी की वारदात को अंजाम दे रहे थे, जिनमें से एक चोर की छत से छलांग लगाते वक्त मौत हो गई, तो दूसरी घायल और तीसरा फरार हो गया।